पश्री मंगाल के जयन अगर में पियम नरेंद्र मोधी ने रैली को सबोधित करते वे सियम मम्ता बैनर्ड जी पर साधा निशाना कहा धमकियों और गालियां देने वाली दीदी कह रही है कूल-कूल दीदी त्रेण मूल कूल नहीं बंगाल के लोगों के लिए शूल है पश्री मंगाल और असमे आज दूसरे चरण के लिए हुआ मतदान बंगाल के 30 असम के 49 सीटों पर डाले गए बोट बोटिंग के तुरा नंदिग्राम से शुभेंदू अधिकारी के काफिले पर किया गया हमला मम्ता बैनर्ड जी ने भी विल्चियर पर पोलिंग बूत का ल जाउंगी कोट बीजेपी के राश्ची अध्यक्ष जेपी नड़ा ने केरल के करुण नाग पल्ली में एक चुनावी जनसभा के दुरान विरोधियों पर साधा निशाना कहा कॉंग्रेस का अर्थ है मिशन इन करप्शन एल्डियव और यूडियव दोनों इस भूमे के सा लंगियों को चुना चाहिए था वो कहीं न कहीं पिछड गया है आज इसका प्रमाण है कि कोविट प्रबंदन में केरल सरकार का विफल हुना दक्षन फिल्मों के सूपरस्टार रजनी कांथ को मिलेगा फिल्म में दुनिया का सबसे बड़ा सम्मान दादा साहिप फाल के अवोर्ड के इंद्रे सोचना और प्रसारन मंत्री प्रकाश जावडेकर ने दीस की जानकारी रजनी कांथ को 3 मई को दिया जाएगा 51 दादा स चुनाव वायुगने कॉंग्रिस की शिकायत के बाद असम के वित्त मंत्री हेमंत बिस्वा सर्मा को भेजा नोटिस कॉंग्रिस ने हेमंत बिस्वा पर लगाय थे बेपियत के हरगमा मोहिलरी को जेल में भेजने वाले धम की कारों कोरुना के बढ़ते मामले के बीच केंद्रिस सरकार ने अप्रेल में रोज वेक्सिनेशन करने के दिये निर्देश केंद्र ने राची और केंद्र शाषित प्रदेशों से कहा कि सरकारी छुट्टी वाले दिन भी सरकारी और प्रावेट सेंटर पर लोगों को टीका लगा बॉलिवुड के दिगच एक्ट्रेस सकीरन खेर ब्लड कैंसर से जूज रही मुंबई में चल रहा एक्ट्रेस का इलाज चंडिगण भाजपक की अध्यक्षिय अरुंज सूद ने दी यह जानकारी पिछले 24 गंटे में कोरुना के बाद 1330 नए केस आये सामने 469 लोगों की गई जान कोरुना के कुल मामले 1,22,21,665 हुए